प्रिय विद्यार्थियों, कक्षा छठी का गणित है ये और अध्याय सात है भिन्न और प्रश्नावली है सात दशमलव पाँच। उसका पहला सवाल है, निम्न भिन्नों को योग या घटाने के उचित रूप में लिखिए। तो ये एक इसको भिन्न के रूप में लिखना है, इसको भी लिखना है और इसको भी लिखना है। और यहाँ पर बराबर का चिन्ह दिया है, पर यहाँ पे खाली स्थान है, तो खाली स्थान में अपने को या तो योग का मतलब जोड़ का या घटाव का चिन्ह लगाना है। तो वो कब निकालेंगे, पहले जब भिन्न निकाल लेंगे तब। तो देखो अपन भिन्न निकालते हैं। इस भिन्न को लिखा मैंने, देखो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पाँच खाने सभी में है। तो यहाँ मैंने बटे में लिख दिया पाँच। अब यहाँ पर एक खाली स्थान है, ये बटे में लिख दिया पाँच और इधर बराबर है, ये बटे में लिख दिया पाँच। तो कुल भाग तो मैंने लिख दिए। अब छायांकित भाग लिखता हूँ। यहाँ पर छायांकित भाग है एक, यहाँ छायांकित भाग है दो और यहाँ छायांकित भाग है तीन। अब देखो इनके हर समान है, तो अंश क्या होगा, अंश में सीधा जोड़ या घटाव हो जाएगा। तो यहाँ क्या करें कि ये, ये तीन आ जाए, तो एक में दो को जोड़ेंगे तो तीन आएगा, तो यहाँ आएगा धन का चिन्ह। ये धन का चिन्ह आ गया। रिक्त स्थान में क्या आ गया, यहाँ धन का चिन्ह आ गया। एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पाँच भाग है, तो ये लिखा मैंने पाँच, फिर खाली स्थान, फिर पाँच, फिर बराबर ये बटे में पाँच। यहाँ पे कितने भाग है, पूरे पाँच भाग हैं, तो लिख दिया मैंने पाँच भाग पूरे लिख दिए। एक दो तीन, तीन भाग है यहाँ पे, और ये खाली स्थान है ना, एक और दो, ये दो भाग है। अब इनके आधार समान है, तो आप पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ होगा और पाँच में से तीन घटाएंगे तो दो आएगा। इसका मतलब यहाँ घटाव का चिन्ह आएगा। यहाँ पर देख लें एक दो तीन चार पाँच छः, तो सब जगह छः है, तो बटे में छः, फिर खाली स्थान, फिर बटे में छः, फिर बराबर और बटे में छः। अब यहाँ पर छायांकित भाग ये दो है, तो लिखा दो बटे छः। एक दो तीन है, तो ये लिखा तीन बटे छः। एक दो तीन चार पाँच है, तो ये लिखा पाँच बटे छः। अब यहाँ पे हर समान है, तो दो और तीन कितने होते हैं, पाँच होते हैं, तो ये धन का चिन्ह आएगा। अब हम देखेंगे सवाल नंबर दो। देखो ये सवाल नंबर दो है, इसमें क्या दिया है, हल कीजिए। तो ए दिया है, देखो हाँ हर समान है, हर समान है तो क्या होगा, अंश में सीधा जोड़ या घटाव होगा। यहाँ धन का चिन्ह है तो एक और एक कितने हो गए, दो। यहाँ आधार समान है पंद्रह, तो ये आठ और तीन कितने हो गए, धन का चिन्ह, आठ और तीन कितने हो गए, ग्यारह। आधार समान है तो सात में से पाँच घट जाएंगे सीधे, सात में से पाँच गए तो दो। आधार समान है बाईस, तो इक्कीस और एक कितने हो गए, बाईस।
यहाँ आधार समान है तो पंद्रह, तो पहली बार ऐसे लिखेंगे बारह ऋण सात और फिर बारह में सात गए तो कितने आएंगे पाँच, तो पाँच बटे पंद्रह। और फिर और काट दो, पाँच एकम पाँच, पाँच पंजे पंद्रह, ओ सॉरी पाँच तीरी पंद्रह, तो ये आ जाएगा एक बटे तीन। और भिन्न को नहीं हल करो तो भी चल जाएगा। ये लिखा आधार आठ है तो पाँच और धन तीन, पाँच और तीन कितने हो गए आठ, आठ में से आठ घट गया तो कितना आया एक आया, ये एक आया। अब ये क्या बोल रहा है एक ऋण दो बटे तीन, पर एक बराबर तीन बटे तीन बोल रहा है, तो सीधा यहाँ लिख देते हैं ना तीन बटे तीन। तो ये आधार क्या हो गया, आधार हो गया तीन। अब तीन में से दो गए तो एक आया। आधार समान चार, तो एक और में शून्य जोड़ा तो एक आया। यहाँ आधार क्या है, अब देखो जैसे यहाँ पर करा, एक को क्या लिखा तीन बटे तीन, तो तीन कौन सा लाया ये जो हर में था ये, अब ये तीन है तो इसको क्या लिखेंगे, एक को तो लिखेंगे पाँच बटे पाँच, पर चूंकि तीन है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे पाँच गुणित तीन, पाँच तीरी पंद्रह बटे पाँच, तो पंद्रह बटे पाँच हो क्या जाता है पाँच एकम पाँच, पाँच तीरी पंद्रह हो जाता है। तो इसको लिखा मैंने पंद्रह बटे पाँच, क्यों, क्योंकि अपने को हर समान करना है। पंद्रह बटे पाँच ऋण बारह बटे पाँच। अब देखो हर समान हो गए, हर समान हो गए तो पंद्रह में से बारह गए तो पंद्रह में से बारह गए तो तीन है, तो ये आ गया तीन बटे पाँच। अब देखो सवाल नंबर तीन है, शुभम ने अपने कमरे की दीवार, शुभम ने अपने कमरे की दीवार के दो बटे तीन भाग पर पेंट किया। उसकी बहन माधवी ने उसकी सहायता की और उस दीवार के एक बटे तीन भाग पर पेंट किया। उन दोनों ने मिलकर कुल कितना पेंट किया? तो देखो पहले लिखें शुभम का, तो ये शुभम ने क्या करा, कितना भाग पेंट करा शुभम ने, दो बटे तीन भाग उसी दीवार का, मतलब दीवार समान है। और उसके बाद उसकी बहन माधवी, माधवी ने कितना पेंट करा, उस दीवार का कितना भाग पेंट करा, एक बटे तीन भाग। देखो हर समान है यहाँ पे, ये दो बटे तीन है और अपने को जोड़ना है वास्तव में एक बटे तीन, कितना भाग करा है ना। अब ये हर समान है, इसका मतलब क्या है कि जो भी दीवार है, ये दीवार है, उसके तीन भाग करे हैं। तो तीन भाग करे तो दो भाग किसने करे, दो भाग शुभम ने पेंट कर दिए, ये दो भाग जो है वो शुभम ने पेंट कर दिए। और एक भाग किसने करा, माधवी ने पेंट करा, ये एक भाग किसने करा, माधवी ने पेंट करा। तो तीन में से तीन भाग पूरे हो गए। तो यहाँ हर आया तीन और दो में से एक जोड़ा दो और एक को जोड़ा तीन, तो तीन भाग थे दीवार के और तीनों भाग पेंट हो गए। इसका मतलब उन दोनों ने मिलकर कुछ कितना पेंट किया, पूरी दीवार को पेंट कर दी, पूरी दीवार को पेंट कर दी, या दीवार के तीन भाग में से तीन भाग पूरे पेंट कर दिए।
अब देखो ये सवाल नंबर चार है, रिक्त स्थानों की, रिक्त स्थानों को भरिए। तो ये यहाँ पर देखो क्या सात बटे दस है, इसको थोड़ा मैं अलग ले लेता हूँ, सात बटे दस ऋण, और ये बॉक्स है पूरा बराबर है ये तीन बटे दस। अब देखो यहाँ पर क्या करना है, अपनों को बॉक्स में भरना है कुछ, तो बॉक्स में जो भी भरेंगे चूंकि ये भिन्न में है तो यहाँ पे बटे में क्या आएगा, दस आएगा, हर में दस आएगा, तो दस तो कर ही दिया। अब आधार सबके समान हो गए, तब सात में से क्या घटाएं कि तीन आए, तो चार घटाएंगे, तो ये चार बटे दस इसमें आ जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे क्या आएगा, इसमें आधार इक्कीस है तो यहाँ पे भी इक्कीस आ जाएगा, और किसमें से तीन घटाएं तो पाँच आए, तो पाँच और तीन जोड़ दो आठ, आठ में से तीन घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा, तो ये बॉक्स में आ जाएगा आठ बटे इक्कीस। यहाँ पे बटे में छः तो लिखित दो और ऊपर छः लिखना पड़ेगा ताकि छः में से तीन घटाएं तो तीन आ जाए। यहाँ बॉक्स में सत्ताईस लिखना पड़ेगा, पाँच में क्या जोड़ेंगे तो बारह आए, सात जोड़ेंगे तो ये सात बटे सत्ताईस हो गया। देखो सवाल नंबर पाँच है, जावेद को संतरों की एक टोकरी का पाँच बटे सात भाग मिला, टोकरी में संतरों का कितना भाग शेष बचा, है ना। तो यदि टोकरी के सात भाग करें हैं तो सात में से सात भाग मतलब टोकरी पूरी हो गई, उसमें से कितना भाग जो है आ, इसको मिला, संतरों का जावेद को मिला है, तो पाँच बटे भाग जावेद को मिला है पाँच बटे सात, तो टोकरी में संतरों का कितना भाग शेष बचा, इतना भाग बचा, तो ये सात करा तो सात में से पाँच घटाया तो ये आ गया दो, तो दो बटे सात भाग जो है वो टोकरी में शेष रहा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। ये प्रश्नावली 7.5 का पांचवा सवाल था, अंतिम वाला।